सबसे पहले हम RPF new vacancy 2023 post details देखेंगे। अगर हम टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 20,000 पदों के लिए भर्ती निकाली जाएगी। अगर हम RPF new vacancy 2023 post name की बात करें तो हमारा पोस्ट नेम कांस्टेबल के लिए अगर हम वैकेंसी की बात करें तो कांस्टेबल के लिए पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगी 18,000 पोस्ट के साथ। उसके बाद अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो सब इंस्पेक्टर के लिए 2,000 पोस्ट रखी गई है। अगर हम RPF new vacancy 2023 eligibility criteria की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हम कांस्टेबल की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 18 साल और मैक्सिमम एज लिमिट 25 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 25 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो सब इंस्पेक्टर के लिए मिनिमम एज लिमिट 20 साल और मैक्सिमम एज लिमिट 25 साल तक रखा गया है, यानी सब इंस्पेक्टर के लिए 20 साल से लेकर 25 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो आपको एज रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। अगर हम S C S T candidates की बात करें तो 5 साल और ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम RPF constable recruitment 2023 education qualification की बात करें तो सबसे पहले कांस्टेबल की बात करें तो कांस्टेबल के लिए अगर आपने इंडिया के किसी भी बोर्ड से 10वीं पास की है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम सब इंस्पेक्टर की बात करें तो सब इंस्पेक्टर के लिए अगर आपने इंडिया के किसी भी यूनिवर्सिटी से डिग्री की है तो ही आप सब इंस्पेक्टर के फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम RPF Constable नई भर्ती 2023 PET PST details for male candidates की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए सबसे पहले दौड़ की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए 1.6 किलोमीटर की दौड़ रखी गई है। अगर हम टाइम की बात करें टाइम ड्यूरेशन की तो 5 मिनट्स 45 सेकेंड्स टाइम रखा गया है। अगर हम चेस्ट की बात करें तो चेस्ट 80 टू 85 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम वेट की बात करें तो weight according to height and age पर मेडिकल स्टैंडर्ड्स पे रखा गया है। अगर हम लॉन्ग जंप लॉन्ग जंप की बात करें तो लॉन्ग जंप 12 फीट 3 चांस दिया जाएगा। अगर हम हाई जंप की बात करें तो high jump high jump 4 feet 3 chance दिया जाएगा। अगर हम हाइट की बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए हाइट 165 सेंटीमीटर और all India SC ST candidates के लिए हाइट 160 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम RPF constable recruitment 2023 PET PST details female candidates की बात करें तो सबसे पहले सबसे पहले अगर हम दौड़ की बात करें तो 800 metre race in 3 minutes 40 seconds यानी 800 मीटर की दौड़ लगानी है, 3 मिनट 40 सेकंड टाइम दिया जाएगा। अगर हम लॉन्ग जंप की बात करें तो 9 फीट लॉन्ग जंप 3 चांस दिए जाएंगे। हाई जंप की बात करें तो 3 फीट 3 चांस, चेस्ट नहीं दिया गया है। अगर हम वेट की बात करें तो according to height and age as per medical standards पे रखा गया है। अगर हम हाइट की बात करें तो one fifty one fifty seven centimetre height रखा गया है। अगर all India SC ST candidates की बात करें तो height 152 centimetre female candidates के लिए रखा गया है। अगर हम RPF new vacancy 2023 salary और पे स्केल की बात करें तो सबसे पहले सैलरी की बात करें तो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर sixty nine thousand one hundred तक कांस्टेबल के लिए रखा गया है। अगर हम एसआई की बात करें तो एसआई के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक पर मंथ रखा गया है। अगर हम RPF new vacancy 2023 selection process की बात करें तो हमारा सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले हमें रिटन एग्जाम यानी सीबीटी मोड देना है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, उसके बाद फिजिकल टेस्ट डिटेल्स देना है, उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, उसके बाद मेडिकल टेस्ट हमें देना है, उसके बाद हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर हम आरपीएफ कांस्टेबल नई भर्ती 2023 एग्जाम पैटर्न की बात करें तो सबसे पहले पार्ट में हमें जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए। अगर हम सेकंड पार्ट्स की बात करें तो सेकंड पार्ट्स में हमें अर्थमेटिक्स के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए। थर्ड पार्ट की बात करें तो थर्ड पार्ट में हमें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स के लिए। अगर हम टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 120 क्वेश्चन 120 मार्क्स के लिए रखा जाएगा। अगर हम टाइम ड्यूरेशन यानी एग्जाम टाइम की बात करें तो 90 मिनट्स डेढ़ घंटे के लिए एग्जाम देनी होगी। अगर हम RPF constable and SI recruitment 2023 application fees की बात करें तो हमारा application fees general OBC candidates के लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस और SC ST and female candidates को ढाई सौ रुपये की फ़ीस पे करनी है। अगर हम पेमेंट मोड की बात करें तो ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी माध्यम से आप अपना फ़ीस पे कर पाएंगे। अगर हम आरपीएफ नई भर्ती 2023 इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो अभी हमारा इंपॉर्टेंट डेट्स अभी जारी नहीं की गई है। जैसे ही जारी की जाती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर हम ऑफिशियल लिंक्स की बात करें तो अगर आप ऑफिशियल साइट पर जाना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पे विजिट करके आप यहां से ऑफिशियल साइट पर जा पाएंगे। अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक करना चाहते हैं तो इस वाले लिंक पे क्लिक करके आप यहां से ऑफिशियल नोटिफिकेशन चेक कर पाएंगे। अभी इसकी लिंक एक्टिव नहीं की गई है। अगर आप भी आरपीएफ के वैकेंसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो जैसे ही इसकी कोई और भी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।